स्वागत है दोस्तों आप सभी का sapnas home schooling ये चैनल में। आज हम shabd sampada जो पाठ है डॉक्टर सूर्य नारायण रसुबे ने लिखा हुआ, यह पाठ का जो प्रश्न उत्तर है वो हम देखने वाले हैं। सबसे पहले मैंने समझा, तो इस मैंने समझा तो क्या समझा आप लोगों ने? इस पाठ में हमने समझा है कि shabd sampada विकसित करने के लिए हमें ज्ञान प्राप्त करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए हमें पढ़ना बहुत ज़रूरी है। जब हम पढ़ते हैं, पुस्तकों से पढ़ते हैं, तो हमारे पास बहुत सारी शब्द संपदा जमा होती है, वही हमारी पूंजी है और वो हमें शक्ति देती है। और हमारे शब्द जो हमारी ताकत है उनको बढ़ाने के लिए हमें ज़रूर प्रयास करना चाहिए। यह हम इस पाठ से सीखे हैं। यहाँ पे कुछ शब्द दिए हैं, उन शब्दों के अर्थ हम देखते हैं। तकलीफ मतलब परेशानी, निष्क्रिय मतलब कृतिहीन, मिलनसार मतलब मिलजुल कर रहने वाले मुहावरे, दरार पड़ना मतलब दूरी बढ़ाना, अनाप शनाप बोलना मतलब निरर्थक बातें करना। तो यहाँ पर हम अभी प्रश्न जो हमें दिए गए हैं उन प्रश्नों को अभी उत्तर हम लिखेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं। हमारा प्रश्न पहला, तीन चार वाक्यों में उत्तर लिखो। संपदा स्वाध्याय। सो पहला प्रश्न है, तीन चार वाक्यों में उत्तर लिखो। ख, भाषा समृद्ध कैसे होती है? इस सवाल का जवाब है, शब्दों के कारण भाषा समृद्ध होती है। जब एक भाषा में किसी शब्द के लिए प्रतिशब्द नहीं होता तब उस शब्द के लिए अन्य भाषाओं के शब्दों का उपयोग किया जाता है। उदाहरण, पेन, पेंसिल। शब्दों के ऐसे उपयोग के कारण ही भाषा समृद्ध होती है। शब्दों के बारे में लेखक के विचार बताओ। लेखक शब्दों के संसार को एक विचित्र संसार मानते हैं। उन्हीं के अनुसार शब्दों में बड़ी ताकत होती है। शब्द ही मनुष्य को ज्ञान से जोड़ते हैं, ज्ञान से जोड़ते हैं। शब्द हंसाते हैं और तकलीफ भी देते हैं। लेखक चाहते हैं कि मनुष्य उन शब्दों को अपने जीवन व्यवहार से बाहर निकाले जो शब्द मनुष्य को निष्क्रिय बना देते हैं। अभी हम तीसरा प्रश्न देखेंगे, भाषा समृद्धि के कारण लिखो। प्रतिशब्द न होने के कारण एक भाषा के शब्द दूसरी भाषा में घुल मिल जाते हैं, जाने के कारण भिन्न भाषाओं के शब्दों के मेल के कारण आदि कारणों के कारण भाषा समृद्ध होती है। चौथा प्रश्न है, वाचन संस्कृति बढ़ाने से होने वाले लाभ लिखो। वाचन संस्कृति से होने वाले लाभ। एक, वाचन संस्कृति से शब्द संपदा बढ़ती है। दो, वाचन संस्कृति बढ़ाने से हमारे चरित्र, बुद्धिमत्ता और संस्कारों पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। कम से कम शब्दों में बोलने की कला, शब्दों में बोलना और लिखना सीखते हैं। वाचन संस्कृति से हम ज्ञान की प्राप्ति होती है। वाचन संस्कृति से हमारी समझ बढ़ती है।
तो इसी प्रकार हमारे पूरे प्रश्न हमने उसके उत्तर लिखे हैं। अब हम आगे का प्रश्न है वो देखेंगे भाषा की ओर। भाषा की ओर अभी नीचे दिए गए वाक्य पढ़ो और उपयुक्त शब्द उचित जगह पर लिखो। तो हमें अभी क्या करना है, यहाँ पे वाक्य लिखकर उचित शब्दों को लिखना है। यहाँ पे हमारी ट्रेन है और यह ट्रेन में हमें शब्द मिले हैं, यहाँ पे खिड़कियों पे शब्द है, उसको हमें सही जगह पे डालना है। लक्ष्मी डैश डैश यहाँ से दस डैश डैश दूरी पर है। लक्ष्मी मिल, अभी मिल का मतलब क्या होता है, कारखाना, यहाँ से दस मील की दूरी पर है। तो मील ये क्या होता है, ये यूनिट होता है किसी भी अंतर को नापने का। सो दस मील दूरी पर है, दोनों मील है लेकिन दोनों मील मील का मतलब अलग है। दो, डैश डैश छोड़ दूंगा, डैश डैश नहीं छोड़ूंगा। प्राण छोड़ दूंगा, प्राण छोड़ दूंगा मतलब है कि मैं अपनी जान दे दूंगा, मर जाऊंगा। और प्राण नहीं छोड़ूंगा, प्राण नहीं छोड़ूंगा मतलब किसी के प्राण नहीं बख्शूंगा, ऐसे। तो ये दोनों का भी अर्थ अलग है। तीसरा है हंस, हंस, हंस को देखकर रुचिका हंस पड़ी। अभी यहाँ पे हंस और हंस का मतलब अलग है। हंस को देखकर, हंस मतलब ये पक्षी है जो बहुत ही दिखने में शानदार होता है, उसे देखकर रुचिका हंस पड़ी। हंस पड़ी मतलब बहुत हंसने लगी, बहुत आनंदी हो गई है, बहुत खुश हो गई है। तो यहाँ पे हंस मतलब पक्षी और हंस मतलब उसका, उसने वो जो रिएक्शन दिया है, उस खुशी का इजहार किया है, उसका मतलब है हंस गई। चौथा जो हमारा शब्द है कोश। अभी यहाँ पे श और श ये दोनों का अंतर है, उसका मतलब भी अलग होता है। शब्द कोश में कोश शब्द मिलता है। अभी यहाँ पे शब्द कोश का मतलब है एनसाइक्लोपीडिया या फिर हमारे डिक्शनरी जिसको हम कोश कहते हैं, शब्दकोश। शब्दकोश में कोश मिलता है, मतलब कोश यह एक शब्द है जो कोश रहता है, जहाँ पे कोश का मतलब अलग है और ये कोश मतलब शब्दकोश का मतलब ये पूरे जहाँ पे सारे शब्दों के अर्थ दिए होते हैं वो कोश। अभी जो पांचवा शब्द है वो है दिन। दिन का भी यहाँ पे क्या अर्थ होता है देखिए, दिन रात, दिन दुखियों की सेवा करना सभी का कर्तव्य है।
दिन मतलब दिन भर का, दिन और रात। दिन दुखियों की, दिन दुखी मतलब गरीब बेसहारा लोग, उनकी सेवा करना सभी का कर्तव्य है। तो यहाँ पे दिन मतलब दिन, दिन अपना डे, और दिन मतलब गरीब दुखियारे लोग। कुल और कुल, यहाँ पे कुल नदी के कुल का कुल जल समेटा नहीं जा सकता। नदी के कुल का मतलब नदी का जो पानी है उसका कुल मतलब पूरा जल समेटा नहीं जा सकता। दिया, दिया का क्या मतलब है? दिया दिवाली में जलाकर देहरी पर रख दिया। दिया मतलब अपना जो दिया होता है जिसमें हम उजाला करते हैं घी या तेल से, तो वो जो दिया होता है दिवाली में जलाकर दहली पर रख दिया। दहली मतलब दहलीज जो होती है वह देहरी पर रख दिया मतलब रख दिया, रखा है उसको। पीता और पिता, यहाँ पे उच्चारण भी देखिए, पिता और पिता और पीता। बालक पीता से पानी पीता है। पीता मतलब एक जो बर्तन रहता है उसको पीता से पानी पीता मतलब वो पीना ग्रहण करता है, पीता है। तो इस प्रकार से हमारी जो भाषा की ओर आज हमने पूरे आठ शब्दों का हमें मतलब पता चला है कि जिनका उच्चारण एक जैसा है लेकिन उसका मतलब अलग है। तो मैं आशा करती हूँ कि आप सभी को इसका पूरा मतलब समझ में आ गया होगा और हम अभी यहाँ पर ही रुकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।